प्यारे बच्चों, COVID-19 के कारण आप सभी अपने अपने घरों में रहकर ही अपनी पढ़ाई कर रहे हैं। ऐसे समय में आप अपनी पढ़ाई को रोचक तरीके से सीख समझ सकें, इसके लिए जार्खन सतकार द्वारा प्रस्तुत किया जा रहा है हमारा दूरदर्शिन, हमारा विद्याले कारिक्रम। इसके माध्यम से आप प्रतेग दिन सुमवार से शुक्रवार तक पुर्वाहन दस से बारा तथा प्राहन एक सी दो बजे तक अपनी अपनी कक्षाओं के अनुरूप कारिक्रम देख सकेंगे। अब पढ़ाई नहीं रुकेगी। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभ ये आवास कौन है ये बोलो कौन है ये ना है हमको दिखती ना जाने ये कैसी लगती क्या ये जिन है या कोई भूत या किसी नट खटके करतूत बात बड़ी है सीधी सीधी मैं हूँ आपकी संपल सीधी। टीचर्स बच्चों को गुणज की परिभाशा सिखाने से पहले अर्थ समझाएं। आप तो जानते हैं कि गणितिये अवधार नाओं को यदि बच्चों की व्यवहार तथा उनके परिवेश से जोड़ दिया जाए तो वे बहुत आसानी से उन अवधार नाओं का प्रयोग करना सीख जाते हैं। जैसे यहां पर रश्मी कर रही है। चलिए देखते हैं। छुट्टी के समय रश्मी जब स्कूल से घर जाती तो कच्चे रास्ते में लगे पत्थरों की टाइलों को गिंती करती चली जाती। दो, चार, छे, आठ, दस, बारा, चौदा, सोला, अठारा, बीस, बाइस, चौबिस, चबिस, अठाइस, तीस, बत्यस, इसी प्रकार से चालिस तक। बच्चों तुम बता सकते हो इसका क्या मतलब हुआ। इसका मतलब हुआ कि रश्मी के घर से स्कूल पहुँचने तक बीच में चालिस टाइलें पढ़ती हैं। अब बताओ रश्मी क्या कर रही थी। दीदे रश्मी गिनती कूद कर टाइलों को गिन रही थी। बिल्कुल ठीक। रश्मी हर बार कूद कर दूसरी टाइल पर खड़ी हो जाती। इसलिए वो हर कूद को 2 से गुणा ही तो कर रही हैं। पहली कूद 2 गुणा 1 यानी 2। दूसरी कूद 2 गुणा 2 यानी 4। तीसरी कूद 2 गुणा 3 यानी 6। और इसी तरह से दो दो के अंतर में आर्ट, दस, बारा, चौदा, सोला, अठारा, बीस, करते करते वे, चालिस तक पहुँच जाती है तो बच्चों, इन सभी संख्याओं को देख कर कुछ समझे ये सारी संख्याओं तो दो के पहाड़े में आती हैं ना किसी भी संख्या के पहाड़े में आने वाली सभी संख्याओं उस संख्या की गुणज कहलाती हैं गुणज यानी गुणा से जन्म लेने वाली या गुणा करके मिलने वाली संख्याओं दो की गुणा से जो भी नई संख्या हमें मिलेगी वो दो की गुणज कहलाएगी जैसे दो, चार, छे, आर, दस इत्यादी वो दो गुणा सो हो, दो गुणा नौसो निन्यानवे हो या दो गुणा दस हजार हो या कितनी भी बड़ी संख्या हो होगी वो 2 की ही गुणाज क्योंकि वो हमें 2 से गुणा करने के बाद मिली है तो इसी तरह 3 के गुणाज हुए 3, 6, 9, 12, 15, 18 इत्यादी 9 के गुणाज हुए 9, 18, 27, 36, 45 इत्यादी 12 के गुणाज हुए 12, 24, 36, 48, 60 इत्यादी ठीक है? तो अब आपको समझाया कि हमने पिछली कक्षा में पहाड़े क्यों याद किये थे? क्योंकि अब उनकी जरूरत पढ़ने वाली है चलिए मैं ब्लैक बोर्ड पर पहाड़ा चाट बना कर इस बात को समझाती हूँ यह रहा हमारा पहाड़ा चाट इस पहाड़ा चाट में एक से लेकर दस तक सभी संख्याओं के गुणज कितने साफ साफ दिख रहे हैं सीधे भी और आड़े भी अच्छा एक चीज दिख रही होगी इसमें ध्यान से देखिए क्या आपने देखा कि हर संख्या के नीचे या उसके सामने गिंती कुदने के पैटर्न में संख्याएं अंकित हैं तो फिर गिंती कुदना क्या है? अरे भई, दो की गिंती कुदना यानि दो के गुणज तीन की गिंती कुदना यानि तीन के गुणज जिस भी संख्या की गिंती कुदी, उसके ही गुणज बनते चले गए यानि किसी संख्या के पहाड़े में आने वाली सभी संख्याएं उस संख्या की गुणज होती है गुणज का दूसरा नाम अपवर्ति भी होता है क्या होता है? अपवर्ति और गुणज या अपवर्ति को इंगलेश में मल्टिपल भी कहते हैं मल्टिपल मल, थी, पल यानी गुणज इससे एक और बात जो समझ में आती है वो ये है कि किसी संख्या का सबसे छोटा और पहला गुणज स्वयम वही संख्या होती है जैसे दो का सबसे छोटा गुणज दो तीन का सबसे छोटा गुणज तीन क्या तुम जानते हो ऐसा क्यूं होता है? ये इसलिए क्यूंकि किसी भी संख्या को एक से गुणा करने पर वही संख्या मिलती है एक बात और ध्यान देने वाली है वो ये कि हर संख्या एक की गुणच है क्योंकि एक के पहाड़े में तो सारी संख्याएं आती है ना भले ही वो सो हो, हजार हो या दस हजार या फिर कोई और बड़ी संख्या हो ठीक है ना? अच्छा, ये तो हुआ सबसे छोटा गुनज लेकिन किसी संख्या का सबसे बड़ा गुनज क्या हो सकता है? सोचो, दो का सबसे बड़ा गुनज क्या है? दीदी, दो का सबसे बड़ा गुनज होगा 900 अच्छा, लेकिन 990 भी तो दो का गुनज है या 9,990 इसको चाहे भाग करके देख लो ये संख्याएं तो तुम्हारी संख्या से भी बड़ी है ना? क्या आप बता सकते हैं कि सबसे बड़ी संख्या क्या हो सकती है? ऐसी कोई संख्या सौचके बताओ, जिससे बड़ी संख्या हो ही नहीं सकती है कोई ऐसी संख्या? नहीं हो सकती ना? बच्चों, संख्याओं का कोई अंत नहीं होता संख्याएं अनन्थ होती हैं और गुणज क्या है? किसी भी संख्या के गुणज से पैदा होने वाली संख्याएं संख्याएं अनन्थ तो उनके गुणज भी तो अनन्थ आया समझ में अच्छा चलो अब हम गुणज या अपवर्द संख्याओं के बारे में कुछ और मज़ेदार बातें जानते हैं जल्दी से चार के गुणज बताओ तो चार, आठ, बारा, सोला, बीस, चौबिस, अठाईस, बत्तिस, छत्तिस, चालिस ये सबी चार के गुणज हैं अच्छा अब ये बताओ कि क्या चौबिस भी चार का गुणज है और चपन और तेहत्तर बच्चों ये जानने के लिए हमें चार से इन संख्याओं को विभाजत करके देखना पड़ेगा अगर पूरी तरह भाग हो गया तो ये संख्याएं चार की गुणज या अपवर्ते होंगी यानि अगर चार से भाग करने पर शेशफल 0 ने मिला तो ये संख्याएं चार की गुणज कहलाएंगी चलिए भाग करके देखते हैं यह देखो 44 को चार से भाग किया तो शेशफल 0 मिला और 56 को चार से भाग किया तो भी शेशफल 0 मिला लेकिन 73 को चार से भाग करने पर शेशफल 1 बच जाता है इसका मतलब यह हुआ कि संख्या 44 और 56 चार के अपवर्ते हैं लेकिन 73 नहीं है आज आपकी तरह रश्मी ने भी स्कूल में गुणज या अपपर्त के बारे में पढ़ा स्कूल में रश्मी ने गिंती कूद कर टाइलों पर चलने वाले खेल के बारे में अपने मित्र विजे को बताया तो घर लोटते समय विजे ने कहा रश्मी तुम बस दो-दो टाइल कूद सकती हो मैं तो तीन-तीन कूद सकता हूँ देखो बस फिर क्या था रश्मी दो-दो की गिंती कूदने लगी दो, चार, छे और विजे तीन-तीन की गिंती कूदने लगा तीन, छे, अरे छे? हम तो एक ही टाइल पर आ गए टाइल पर आएंगे, तो ताली बजाएंगे, ठीक है? दोनों बच्चों को अपना ये खेल बहुत मज़ेदार लगा अब बच्चों, तुम बताओ, रश्मी और विजे किस नंबर की टाइल पर आकर फिर से ताली बजाएंगे? कैसे पता चलेगा? चलो पता करते हैं तो दो के अपवर्त हुए और तीन के अपवर्त हुए अब देखो, छटी टाइल पर तो वे दोनों एक साथ खड़े होकर ताली बजा ही चुके हैं इसके बाद बारवी, अठारवी, चौबिट स्वी, फिर तीस्वी और फिर छटिस्वे नंबर की टाइल में वो दोनों ताली बजाएंगे है कि नहीं? तो बच्चों, दो या दो से अधिक संख्याओं के अपवर्तियों में जो संख्याएं समान होती हैं, उन्हें समान अपवर्त या समापवर्त कहते हैं इन्हें इंग्लिश में common, multiple कहा जाता है समझ में आया समापवर्त क्या होता है? लगुतम समापवर्त इस विडियो में लगुतम समापवर्त की अपधारना और परिभाशा तथा दो या दो से अधिक संख्याओं का लगुतम समापवर्त निकालना Teachers, इसी कक्षा में आगे चलकर बच्चों को असमान हर वाले भिन्नों की संक्रियाओं वाले प्रश्न भी हल करने हैं आप तो जानते ही हैं कि वहाँ पर बच्चों को लगुतम समापवर्त निकालने की जरूरत पड़ती है इसलिए बच्चे इसे जितना लिख लिख कर हल करेंगे उन्हें उतनी ही जल्दी लगुतम समापवर्ते निकालना आ जाएगा तो चलिए पहले हम दो और तीन के अपवर्तियों की एक तालिका बना लेते हैं इस तालिका में एक से बीस तक संख्याएं लिखी हुई हैं इन संख्याओं में से जो भी संख्या दो और तीन की अपवर्ते हैं उस पर इस तरह सही का चिन लगाते चलेंगे तो अब इस तालिका में देख कर बताओ कि ऐसी कौन-कौन सी संख्याएं हैं जिन में दो और तीन दोनों के अपवर्तियों पर सही का निशान लगा हुआ है छे, बारा और अठारा है ना तो ये तीनों संखियाएं दो और तीन के समान अपवर्ति या समापवर्ति कहलाएंगे ठीक है? अच्छा ये बताओ कि इन तीनों संख्याओं में सबसे छोटी संख्या कौन सी है छे है ना तो सबसे छोटे समापवर्त को लगुतम समापवर्त भी कहा जाता है लगुतम मतलब सबसे छोटा और समापवर्त मतलब समान अपवर्त तो सबसे चोटा समान अपवर्त हुआ लगुतम समापवर्ते बच्चों लगुतम समापवर्ते को short form में lesser भी लिखा जाता है English में इसे least common multiple कहा जाता है और short form में lcm लिखा जाता है तो अब यदि आपसे 4, 5 और 20 का लगुतम समापवर्ते पता करने को कहा जाए तो आप कैसे करेंगे? 4 के अपवर्ते? 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32, 36, 40 5 के अपवर्ते? 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50 20 के अपवर्ते? 20, 40, 60, 80, 100, 120, 140, 160, 180, 200 अब बताओ 4, 5 और 20 के समान अपवर्ते क्या-क्या हैं? 20 और 40? और लगुतम समापवर्ते या लगुतम समापवर्ते या लगुतम समापवर्ते क्या हुआ? 20 हुआ ना? तो बच्चों इससे एक और चीज़ पता चलती है कि किनी दो या तीन संख्याओं का लसर उसमें से किसी भी संख्या से कम नहीं हो सकता अच्चा ये तो हो गया लगुतम समापवर्ते निकालने का पहला तरीका लसर निकालने की एक और सरल विधी है जिसे विभाजन विधी या भाग विधी कहा जाता है इस विधी में दी गई संख्याओं को एक पंक्ती में रखकर अभाज संख्याओं से भाग किया जाता है इसलिए इस विधी को समझने से पहले हम यह समझ लेते हैं कि अभाज संख्याओं क्या होती है तो बच्चों जैसे की नाम से ही पता चल रहा है अभाज यानी जिनने भाग ना किया जा सके तो अभाज संख्याएं वे संख्याएं होती हैं जो एक और स्वयम अपने अलावा किसी भी संख्या से विभाजित नहीं होती जैसे दो, तीन, पाँच, साथ, ग्यारा, तेरा, सत्रा, उन्निस, तेज, इत्यादी देखो ये सबी संख्याएं एक और स्वयम अपने अलावा किसी भी संख्या से भाग नहीं की जा सकती करके देख लीजिये चाहे, नहीं हो सकती ना? तो ये तो हुई अभाज्य संख्याएं, हम इनके बारे में अगले विडियो में और विस्तार से समझेंगे यहाँ बस यह जानते हैं कि इन संख्याओं से कैसे हम लगुतम समापवर्त असानी से निकाल सकते हैं तो ऐसा करते हैं कि यही संख्याएं जिनका हमने पहले तरीके से लसर निकाला था यानि चार, पांच और बीस का लसर किसी और विधी से निकाल कर देखते हैं कि एक ही उत्तर आता है या नहीं चलो करके देखें तो हमारे पास संख्याएं हैं चार, पांच और बीस सबसे पहले हम इस तरह से लाइन के एक तरफ इन तीनों को एक के बाद एक कॉमा लगा कर लिख लेंगे कॉमा इसलिए लगाया जाता है ताकि तीनों संख्याएं अलग-अलग दिखें विभाजन विधी में हमें ऐसी छोटी अभाज्य संख्या से भाग शुरू करना होता है जो दी गई संख्याओं में सबसे ज्यादा संख्याओं को भाग कर सके इसके बाद बड़ी अभाज्य संख्याओं की ओर बढ़ना होता है इसका मतलब अब हमें कोई ऐसी सबसे छोटी अभाज्य संख्या डूननी है जो 4, 5 और 20 को भाग कर सके सबसे छोटी अभाज्य संख्या है दो तो हम दो से इंदी हुई संख्याओं को भाग करेंगे वो संख्या जिससे हमें दाईं तरफ लिखी सारी संख्याओं को भाग करना है उसे हम एक रेखा खीच कर बाईं तरफ लिख लेंगे जैसे यहाँ पर हम दो को लिख लेंगे फिर इस पहली लाइन के भाजक और भाजियों के नीचे एक लंबी रेखा खीच लेंगे तो सबसे पहले हमने 4 को 2 से भाग किया हमें 2 दुनी 4 मिला 2 2 को 4 के ठीक नीचे लिख दिया और उसके बाद कॉमा लगा दिया अगली संख्या है पाँच पाँच को तो 2 से भाग नहीं किया जा सकता उसे हम वैसे का वैसे नीचे उतार कर दो के बगल में लिख देंगे और फिर से कॉमा लगा देंगे अब अगली संख्या है बीस बीस को दो से भाग किया दो दहम बीस तो मिला दस तो बीस के नीचे लिख दिया दस अब हमारे पास फिर से तीन संख्याएं आ गई दो, पांच और दस हमने इनके नीचे भी एक लंबी रेखा खीज दी इने भाग करने के लिए भी सबसे छोटी अभाजी संख्या होगी दो तो दो को दो से भाग किया दो एकम दो, मिला एक दो के नीचे लिख दिया एक फिर पांच को तो दो से पुरा-पुरा भाग नहीं कर सकते तो उसे वैसे ही नीचे उतार दिया और कॉमा लगा दिया उसके बाद दस को दो से भाग किया दो पंजे दस तो मिल गया पांच पांच को हमने दस के नीचे लिख दिया अब हमारे पास फिर तीन संख्याएं आ गई एक पांच और पांच इनके नीचे एक लंबी रेखा खीच दी इन संख्याओं को जो अभाज्य संख्या पूरा-पूरा भाग कर सकती है वो है पांच तो हम बाई तरफ पांच लिखकर इन तीनों संख्याओं को बारी-बारी से पांच से भाग करेंगे सबसे पहले है एक एक को तो हम वैसे ही नीचे उतार लेंगे फिर है पांच पांच से पांच को भाग किया पांच एकम पांच मिला एक उसके बाद अगले पांच को पांच से भाग किया पांच एकम पांच, फिर मिला एक यानि अंत में हमारी तीनों संख्याएं हो गई एक, एक और एक बस जैसे ही हमारी सारी संख्याएं हो जाएं एक तो उसका मतलब है कि हमारी भाग की विधी से लसर निकालने की प्रक्रिया समाप्त हो गई अब बस एक कदम बाकी है हमें बाई और लिखे सभी भाजकों को गुणा करना है तो यहां हो गया दो गुणा दो गुणा पांच कितना हुआ? बीस हो गया इसका अर्थ हुआ कि चार, पांच और बीस का लगुतम समाप्वर्त या लसर हुआ बीस पहले भी हमारा उद्दर बीस ही आया था ना? समझ में आया आपको? इस प्रकार के कई उदारन वर्क बुक में दिये गए हैं उनका अभ्यास करने से यह सरल लगने लगता है अपवर्तक इस विडियो में अपवर्तक की अवधारना और परिभाशा और किसी संख्या के अपवर्तक निकालना तीचर्स, यह विडियो भी पिछले विडियोस की ही अगली कड़ी है इसमें हम अपवर्तक की अवधारना और परिभाशा समझेंगे और किसी संख्या के अपवर्तक निकालने की विधी देखेंगे अच्छा देखते हैं रश्मी क्या कर रही है? रश्मी के पापा ने उसे बीस प्याज के पौधे दिये और कहा कि तुम इन पौधों को वर्गाकार क्यारी में लगा दो रश्मी जब क्यारी में पहुँची तो उसे समझी नहीं आया कि वो किस तरह पौधे लगाए? जैसे वो बीस पौधों को एक पंक्ती में सीधे भी लगा सकती है बीस गुणा एक या बीस पंक्तियों में एक एक पौधा भी लगा सकती है इन बीस पौधों को दो पंक्तियों में भी लगाया जा सकता है जिसमें हर पंक्ति में दस पौधे होंगे दस गुणा दो या फिर दस पंक्तियों में जिसमें हर पंक्ति में दो पौधे होंगे तो बच्चों रश्मी और किस-किस तरह से पौधे लगा सकती है रश्मी चार पंक्तियों में भी तो पौधे लगा सकती है ना हर पंक्ती में 5 पौधे होंगे यानि 5 गुणा 4 या फिर 5 पंक्तियों में भी पौधे लगा सकती है जिसमें हर पंक्ती में 4 पौधे होंगे यानि 4 गुणा 5 ठीक है ना? अब देखो जो ये संख्याएं हैं ना ये 1, 2, 4, 5, 10 और 20 ये सबी संख्याएं 20 को पूरी तरह विभाजित करती हैं करती हैं ना? यानि 20 को इनसे भाग करने पर शेशफल नहीं बचता इसलिए हम कह सकते हैं कि 20 को पूरी पूरी तरह से 1, 2, 4, 5, 10 और 20 हिस्सों में बाटा जा सकता है इसलिए 1, 2, 4, 5, 10 और 20 20 के गुडन खंड हुए गुडन खंड यानि गुडज संख्या के खंड या हिस्से गुडन खंड का एक और नाम है और वो है अपवर्तक अपवर्तक को इंग्लिश में कहते हैं फैक्टर यानि गुडन खंड अच्छा चलो अब एक और खेल खेलते हैं ये 18 कंचे हैं बच्चों आप इन 18 कंचों के समूह कितनी तरह से बना सकते हैं सबसे पहले एक एक कंची के 18 समूह या भाग कह सकते हैं यानि एक गुडन अठारा अब दो दो के समूह बना कर देखते हैं तो देखो दो दो कंचों के 9 समूह बन गए ना यानि दो गुडन नौ अब तीन-तीन के समूह बनाए तीन तीन कंचों के छे समू बन गए यानि तीन गुणा छे अब चार चार के समू बनाते हैं अरे यहां तो दो बच गए ये तो नहीं हो सकता पांच पांच के समू बनाने पर भी तीन बच गए यानि अठारा चार और पांच से विभाजित नहीं होता इसलिए हम उनके पूरे-पूरे समू नहीं बना सकते तो चलिए अब 6-6 कंचों को एक साथ रख लेते हैं और इस तरह हमें 3 समू मिलते हैं यानि 6 गुणा 3 हम 7 और 8 के भी पूरे-पूरे समू नहीं बना सकते क्योंकि इन दोनों संख्याओं से भी पूरा-पूरा भाग नहीं किया जा सकता तो चलिए अब 9 कंचों के समू बना लेते हैं ये बन गए 9-9 कंचों के 2 समू यानि 9 गुणा 2 18 का भाग 18 से किया जा सकता है ठीक है न? तो ये हुआ 18 कंचों का एक समू तो बच्चों हमें इससे क्या समझाया? यही न कि 1, 2, 3, 6, 9 और 18 का भाग 18 से पूरी-पूरी तरह हो सकता है इससे हम कह सकते हैं कि ये सभी संख्याएं 18 के ही भाग यानि खंड हैं जिने हम गुणन खंड भी कहते हैं अब इसका वर्क बुक में खूब अभ्यास कीजिए इसे करने में आपको खूब मजा आएगा समय बारहों महीनों के नाम और किस महीने में कितने दिन होते हैं ये खेल-खेल में उन्हें याद हो जाता है टीचर्स सबसे पहले आप 12 पन्ने ले और हर पन्ने पर एक-एक महीने का नाम लिख लें हर माह के नीचे उस माह में कितने दिन है यह भी लिख दें अब इन पन्नों को एक डिब्बे में रख दें इस गतिविदी को खेलने के लिए 12 बच्चों को सामने बुलाएं ये बच्चे डिब्बे में से कोई भी एक पन्ना उठा लें और उसके बाद महीनों के नामों के क्रम में इस तरह खड़े हो जाएंगे अब सब बच्चे मिलकर यह कविता बोलेंगे तीस दिन सितंबर के, अप्रिल जून नवंबर के बांकी सब के दिन 31, राहा फरवरी अकेला खड़ा हैं फरवरी के दिन 28, अधी वर्ष में एक दिन बड़ा इसके बाद कविता की पहली दो पंक्तियां बोलिए तीस दिन सितंबर के, अप्रिल जून नवंबर के ऐसा बोलने पर महीने में तीस दिन वाले बच्चे आगे आ जाएंगे फिर कविता की अगली लाइन बोलें बाकी सबके दिन 31, अब माह में 31 दिन वाले बच्चे आगे आ जाएंगे और एक तरफ खड़े हो जाएंगे इसके बाद बोलें रहा फरवरी अकेला खड़ा तो फरवरी अकेला खड़ा रह जाएगा फरवरी के पेज के पीछे लिखा होना चाहिए अधिवर्ष 39 दिन इस खेल को कविता के साथ दो तीन बार करवाएं उसके बाद बिना महीनों का नाम लिए सिर्फ बोलें 30 दिन, 31 दिन, 28 दिन, 29 और जिन बच्चों के पास उतने दिन वाले महीने हैं वे आगे आ जाएंगे ऐसा करवा लेने के बाद पूरी कक्षा से पूछें जनवरी में कितने दिन या अगस्त में कितने दिन या नवंबर में कितने दिन होते हैं या पूछें कि जून से पहले क्या आता है इस प्रकार से बच्चों को खेल ही खेल में साल के बारहों महीनों के बारे में अच्छी तरह से सब जानकारी हो जाएगी बच्चो अब मैं जाती हूं कल फिर मिलने आती हूं इंग्लिश में अब होंगी बाते मैं सिखेंगे हास्ते गाते पहली किस्ते और कहानी सुनना अब तुम मेरी जुबानी बात पढ़ी है सीधी सीधी मैं हूँ आपकी संपर्ख पांडेशन इस प्रसारण सी संबंधित सुझाव अपने प्रश्नी दिया दी आप हमें jcertrg at the rate gmail.com तथा टूल फ्री नंबर 1800-5728-585 पर संपर्ख कर सकते हैं